नमस्कार आप देख रहे हैं SPN 9 News मद्यपरदेश में बीते मार्च महा में एक बड़ा उलट फेर हुआ जिसके मुताबिक कॉंग्रिस के परदेश के कदावन नेता जियोती राधित्या ने कॉंग्रिस से अपना इस्तीफा दे दिया उसके बाद राज्य में काम कर रही कमलनाथ सरकार धाराशा ही हो गई सूत्रों का कहना है सिंधिया ने केंद्रिय मंत्री बनने के लिए कॉंग्रिस छोड़ी थी सिंधिया की वज़े से 22 विधायक रातो रात भोपाल से बैंगलोर पहुँच गए और मेल से अपना इस्तिफा राज्यपाल को सौप दिया इसके बाद कई दिन तक चले नाट के घटना करम में कमलनाथ सरकार ने सुप्रीम कोट के निर्देश के बाद बहुमत सिध होने से चन्द घंटे पहले इस्तिफा दे दिया इस दोरान महराज सिंधिया ने बीजेपी का दामन थाम लिया और भाजपा ने मद्यपरदेश से उन्हें राज्यसभा का उमीदबार बना दिया अब उनका केंद्र की मोधी सरकार में मंद्री बनना भी तैह हो गया था लेकिन अब ऐसे हालात बने जिसकी कलपना सिंधिया और उनके समर्थोन ने भी नहीं की थी देश में करोना नामक महमारी फैल गई और इस कारण राज्यसभा का चुनाफ स्थगित हो गया फिलाल उनका राज्यसभा भी कलियर नहीं हो पाया जबकि अधिक्तर लोग राज्यसभा सांसद, निर्विरोथ, निर्वाचित हो चुके थे और उनका मंद्री बनना भी मुश्किल नजर आ रहा था उदर सिंधिया समर्थक, विधायक भी अब अपना इस्तिफात दे कर मायूस जरूर हो रहे होंगे क्योंकि मद्देपरदेश सरकार के सीएम के तौर पर शिवरास सिंग ने शपत ग्रहन तो कर ली लेकिन मंद्री मंदल का विस्तार नहीं किया और अब होना मुश्किल दिख रहा है मीडिया में आई खबरों के अनुसार मुझूद अस्तिती में खुद सिंधिया और उनके समर्थक पूर विधायक भी असहज है और बदले बाहौल में बीजेपी में भी उनको भाव नहीं मिल रहा धन्यवाद